Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 24 और 25 जुलाई के एग्ज़ाम रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं उन्हें हम यहाँ सॉल्व करेंगे। So let's start. First question है, हाल ही में बजाज फाइनेंस के किस अध्यक्ष ने इस्तीफा दिया है? ऑप्शंस हैं रमेश बाबू, राहुल बजाज, संजीव बजाज या पी आर शेषाद्री। तो अभी राहुल बजाज ने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी राहुल बजाज सही है। ये 31 जुलाई 2020 को अपना पद छोड़ देंगे और इनकी जगह संजीव बजाज नए अध्यक्ष बनेंगे, जो प्रेजेंट टाइम में उपाध्यक्ष हैं। बजाज फाइनेंस की बात करें तो इसकी स्थापना 2007 में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर पुणे में है। अभी हाल ही में पुणे में ही भारत और मालदीव्स के बीच में सैन्य अभ्यास किया गया था, जिसका नाम था ई कुवरिन। और पुणे में ही भारत की रासायनिक प्रयोगशाला स्थित है। और अभी ईज़ ऑफ लिविंग इंडेक्स जारी हुआ था, जिसमें भारत की ओर से पुणे पहला स्थान पर था और विश्व में पहले स्थान पर वियना था। इस क्वेश्चन के दूसरे ऑप्शंस के बारे में बात करें तो पी आर शेषाद्री ने करूर बैंक के एमडी और सीईओ पद से अभी हाल ही में इस्तीफा दिया था और इसके स्थान पर रमेश बाबू ने जगह ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य कोविड नाइन्टीन के लिए स्वपरीक्षण प्रणाली शुरू करने जा रहा है? ऑप्शंस है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक या राजस्थान। तो उत्तर प्रदेश सरकार सभी जिलों में कोविड नाइन्टीन के लिए स्वपरीक्षण प्रणाली शुरू करने जा रहा है ताकि कोई भी जाकर खुद का परीक्षण कर सके। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी उत्तर प्रदेश सही है। 23 जुलाई 2020 को लगभग पचपन हज़ार कोविड टेस्ट किए गए थे, जो आज तक राज्य में सबसे अधिक है और इसका उद्देश्य हर दिन एक लाख कोविड टेस्ट करना है। कोविड टेस्ट के मामले में अब तक उत्तर प्रदेश दूसरे स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ट्रांजिट पास प्रणाली नेशनल ट्रांजिट पास सिस्टम किसने लॉन्च किया है? ऑप्शंस हैं प्रकाश जावड़ेकर, रमेश पोखरियाल निशंक, अमित शाह या वेंकैया नायडू। तो पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने 23 जुलाई 2020 को दिल्ली के इंदिरा गांधी पर्यावरण भवन में नेशनल ट्रांजिट पास सिस्टम का लोकार्पण किया है। राष्ट्रीय पास सिस्टम वन उपज के निर्बाध आवागमन को बढ़ाती है। पास का आवेदन लोग अपने फ़ोन से ही कर सकते हैं और मोबाइल पर ही ई पास प्राप्त कर सकते हैं। यह डिजिटल इंडिया मूवमेंट को आगे बढ़ाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक को नेशनल अवार्ड फॉर एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस हैं कन्नन वारियर, अर्जुन शर्मा, रविंद्र दुबे या श्री रंग कृष्ण। तो अभी हाल ही में कन्नन वारियर को नेशनल अवार्ड फॉर एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए कन्नन वारियर सही है।
Institute of forest genetics and tree breeding scientist को कोयम्बटूर में नेशनल अवार्ड फॉर एक्सीलेंस से सम्मानित किया गया है। कन्नन वारियर को एक वानिकी में उत्कृष्ट शोध के लिए सम्मानित किया गया, जिसमें केरल के अलापुझा ज़िले में लुप्त प्राय पेड़ों को संरक्षण के लिए दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्पेस टेक स्टार्टअप ने lidar based in orbit space debris monitoring and tracking system विकसित किया है? ऑप्शंस हैं Dgrating research and technology, blue moon, space X या स्पेस होराइजन। तो अभी हाल ही में डीग्रेटिंग रिसर्च टेक्नोलॉजी डीआरटी एक स्पेस स्टार्टअप है जिसने भारत की पहली इन ऑर्बिट स्पेस के डिब्री या मलबे के की निगरानी और ट्रैकिंग करने के लिए इसे डेवलप किया है। तो इसमें उत्तर option A Dgrating research and technology सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने ट्री प्लांटेशन ड्राइव 2020 लॉन्च किया है? ऑप्शंस हैं प्रकाश जावड़ेकर, राजनाथ सिंह, अमित शाह या वेंकैया नायडू। तो अमित शाह ने ट्री प्लांटेशन ड्राइव 2020 लॉन्च किया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी अमित शाह सही है। इसके तहत लगभग 6000 एकड़ भूमि पर पेड़ लगाए जाएँगे, जो 10 राज्यों में 38 जिलों में लगाए जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईएसए समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला सत्तासीवां देश बना है। ऑप्शंस हैं निकारागुआ, मालदीव्स, श्रीलंका या नाइजीरिया। तो निकारागुआ आईएसए यानी इंटरनेशनल सोलर अलायंस का समझौता करने वाला सत्तासीवां देश बन गया है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन ए निकारागुआ सही है। निकारागुआ की बात करें तो निकारागुआ की कैपिटल मैंगुआ है और इसके प्रेसिडेंट डैनियल ऑर्टेगा हैं। और इंटरनेशनल सोलर अलायंस की स्थापना 30 नवंबर 2015 को हुई थी और इसकी, इसका मुख्यालय गुरुग्राम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में जलापूर्ति परियोजनाओं की आधारशिला रखी है? ऑप्शंस हैं असम, मणिपुर, मेघालय या अरुणाचल प्रदेश। तो अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मणिपुर में जलापूर्ति परियोजनाओं की आधारशिला रखी है। तो इसमें उत्तर ऑप्शन बी मणिपुर सही है। इन परियोजनाओं के जरिए लगभग 1700 गाँव में शुद्ध पेयजल पहुंचेगा। मणिपुर की राजधानी इम्फाल है। मणिपुर के इस समय मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह हैं और गवर्नर नजमा हेपतुल्ला हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में रंगबती लोकगीत मनाया जाता है? ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक या उड़ीसा। तो उड़ीसा राज्य में रंगबती लोकगीत मनाया जाता है, तो इसमें उत्तर ऑप्शन डी उड़ीसा सही है। रंगबती की लोकप्रियता के बाद उड़ीसा सरकार ने संबलपुर जिले के बिलुंग गांव का नाम बदलकर रंगबती बिलुंग रख दिया है। इस गीत के गीतकार मित्रभानु गोंटिया का जन्म इसी बिलुंग गांव में हुआ था। इन्होंने लगभग एक हज़ार संबलपुरी गीतों की रचना की है, जिसके लिए इन्हें उड़ीसा राज्य संगीत नाट्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया है और इन्हें पद्मश्री भी दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस नेटवर्क के नए सीईओ और डायरेक्टर कौन बने हैं? ऑप्शंस हैं हर्ष श्रीवास्तव, पी प्रवीण सिद्धार्थ, आलोक मिश्रा या सुमित देव। तो अभी हाल ही में आलोक मिश्रा बने हैं माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन नेटवर्क के नए सीईओ और डायरेक्टर। तो इसमें उत्तर ऑप्शन सी आलोक मिश्रा सही है और ये हर्ष श्रीवास्तव की जगह लेंगे। माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस नेटवर्क की स्थापना 2009 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में स्थित है। दूसरे ऑप्शंस की बात की जाए तो सुमित देव हाल ही में NMDC national mineral development corporation के नए सीएमडी बने हैं और पी प्रवीण सिद्धार्थ हाल ही में प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद के निजी सचिव के रूप में नियुक्त हुए हैं। तो ये थे आज के important questions. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.